तो दोस्तों अभी हम देखते हैं कि केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, बिहार और आसाम गुवाहाटी हम किस तरह किस ट्रेन से पहुंच सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम देखेंगे केरला में तिरुवनंतपुरम कैंट से लेकर गुवाहाटी तक कौन सी कौन सी ट्रेन है। तो देखो दोस्तों यहाँ पर दिखाया जा रहा है one five nine zero five Dibrugarh Vivek superfast express. दोस्तों दूसरी एक ट्रेन और है one two five zero seven जो अरोनी एक्सप्रेस, जो कि मंगलवार को है, और ये डिब्रूगढ़ विवेक सुपरफास्ट एक्सप्रेस ये गुरुवार को चलती है। तो दोस्तों अभी हम देखते हैं ये ट्रेन जो डायरेक्ट तिरुवनंतपुरम से लेकर गुवाहाटी तक चलती है। ये ट्रेन केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, बिहार, आसाम होते हुए ये डायरेक्ट गुवाहाटी जाती है। मतलब ये डायरेक्ट डिब्रूगढ़ जाती है, लेकिन गुवाहाटी हुए होते हुए जाती है। दोस्तों अभी हम हम देखते हैं कि ये ट्रेन अगर शाम को सात पैंतीस पे चलती है तो पूरा नाइट चलेगी, उसके बाद दूसरा पूरा दिन और नाइट चलेगी, और तीसरा पूरा दिन और नाइट चलेगी, और दूसरे दिन ये ट्रेन आपको सुबह आठ नौ बजे गुवाहाटी तक पहुंचाएंगी। तो दोस्तों ये बढ़िया है कि आप लोगों को ये ट्रेन सुबह आठ से नौ बजे तक ये ट्रेन पहुंचाएंगी। अगर एक दो घंटे भी लेट होती है कोई बात नहीं गुवाहाटी तक। अभी दोस्तों अगर मान लो किसी किसी बच्चे का दीपू दिमापुर शोखुवी में सेंटर है तो ये इसी ट्रेन से आगे गुवाहाटी होते हुए आगे जाएंगे। ये देखो इससे आगे जाते ही गुवाहाटी से दो तीन स्टेशन आगे जाते ही दीपू स्टेशन है, मतलब इसी स्टेशन से आप दीपू में उतर सकते हो। जिन बच्चों का दीपू में स्टेशन है वो दीपू उतर सकते हैं। उसके बाद देखो दोस्तों दीपू के बाद नेक्स्ट सेंटर है दिमा दिमापुर, मतलब नेक्स्ट स्टेशन है दिमापुर। तो ये भी फिजिकल सेंटर है एक आसाम राइफल का। तो यहाँ पर भी बच्चे जिसका जिसका दिमापुर में सेंटर है वो उतर सकते हैं, और जिन जिन बच्चों का शोखुवी में सेंटर है वो भी यहाँ पर उतर सकते हैं। दिमापुर में ही उतरना है, तो दिमापुर से ही उसी रेलवे स्टेशन से आप शोखुवी सेंटर जा सकते हो। तो दोस्तों ये क्लियर हो गए तीन स्टेशन आपको इसी रूट से। अभी हम आते हैं गुवाहाटी। अभी देखो गुवाहाटी, अभी ये जो अगर आप गुवाहाटी में आ गए तो अभी आप मान लो इस ट्रेन से गुवाहाटी में उतर गए, तो गुवाहाटी उतरने के बाद आप लोग यहाँ से गुवाहाटी से रेलवे स्टेशन से बाहर आएंगे तो वहाँ से आपको कोई भी गाड़ी मिल जाएगी जो कि आपको दो से तीन घंटे के अंदर शिलांग पहुँचाएंगे। जिन जिन बच्चों का शिलांग में सेंटर है तो आप रेलवे स्टेशन से बाहर आने के बाद वहाँ पर बहुत गाड़ी वाले मिल जाते हैं, बोलते शिलांग शिलांग, तो किसी को शिलांग जाना होगा तो उस गाड़ी में बैठ जा के शिलांग में जाते हैं। तो दो तीन घंटे का सफ़र है, तो आप गुवाहाटी से शिलांग आराम से जा सकते हो। अभी दोस्तों जिन बच्चों का रह गया जोरहाट, जैसे मान लो जोरहाट रह गया तो जोरहाट के लिए फिर वो बच्चे गुवाहाटी उतर जाएंगे और गुवाहाटी से फिर डायरेक्ट दूसरा ट्रेन पकड़ेंगे। तो हम अभी देखते हैं दूसरा ट्रेन गुवाहाटी से कौन सा कौन सा ट्रेन है। तो जोरहाट टाउन, जोरहाट टाउन के लिए दो देखो दोस्तों कि यहाँ पर तीन ट्रेनें दिखाई दे रही है कि ये सिर्फ संडे छोड़ के ये एक जोरहाट टाउन जनशताब्दी एक्सप्रेस है जो कि डेली सुबह छः बज के दस मिनट पे चलती है। उसके बाद डेली चलने वाली ट्रेन है ये दो बज के तीस मिनट पे बीजी एक्सप्रेस, और उसके बाद ये आठ पैंतालीस पे शाम को ट्रेन है जो कि नागालैंड एक्सप्रेस। तो ये भी ट्रेन है, देखते हैं अभी ये ये ट्रेन कैसे गुवाहाटी से गुवाहाटी से डायरेक्ट आपको ये कब छोड़ेगी जोरहाट, दूसरे दिन सुबह सुबह छः बजे छः बजे छोड़ेंगे। अगर आप गुवाहाटी से शाम को आठ बजे बैठते हो तो सुबह सुबह छः बजे छोड़ेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से आप लोग जोरहाट पहुंच सकते हो। अभी दोस्तों रह गया हाफलोंग। हाफलोंग सेंटर के लिए क्या करें, जिन जिन बच्चों का अगर यहाँ इस रूट से, इस ट्रेन से या इस स्टेटों से अगर बच्चे आते हैं तो उनका हाफलोंग जाने के लिए क्या करना है, तो गुवाहाटी से गुवाहाटी उतरना होगा और गुवाहाटी से ही हाफलोंग, न्यू हाफलोंग स्टेशन है, वहाँ पर आपको मतलब दूसरे रेलवे से जाना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी देखते हैं कौन सा रेलवे है। देखो इसमें बहुत सारे रेलवे रेलवे हैं, लेकिन वो दिन के हिसाब से, कोई संडे को है, कोई मंडे को नहीं है, कोई मंगलवार को है, कोई बुधवार को नहीं, इस तरीके से। तो यहाँ पर देखो हम देखते हैं अभी फ़िलहाल सिलचर कंचनजंगा एक्सप्रेस। तो सिलचर कंचनजंगा एक्सप्रेस जो ट्रेन है वो गुवाहाटी तीन बज के चालीस मिनट पे सुबह चलेंगी, जो कि वो लामडिंग होते हुए न्यू हाफलोंग, मतलब देखो सुबह तीन और ये दस, मतलब छः सात घंटे का ही रास्ता है गुवाहाटी से। गुवाहाटी से छः सात घंटे का रास्ता है। तो न्यू हाफलोंग के लिए आप वहाँ से बढ़िया ट्रेन में, किसी भी ट्रेन में बैठ के जा सकते हो छः सात घंटे का। और न्यू हाफलोंग में उतरेंगे तो वहाँ से आपको दस या पंद्रह बीस किलोमीटर के अंदर ही आपका फिजिकल सेंटर मिलेगा। तो दोस्तों कुल मिला के आपको बताने वाली बात ये है कि आप अगर गुवाहाटी रेलवे स्टेशन पहुँचते हो तो गुवाहाटी रेलवे स्टेशन पहुँचते हो तो वहाँ से ही आपको दिमापुर और दीपू, उसके बाद शिलांग, उसके बाद जोरहाट, उसके बाद हाफलोंग, ये सारे स्टेशनों को जाने के लिए वहीं से ही आपको ट्रेनें मिलेगी और वहीं से ही नज़दीकी है, इसलिए कोई टेंशन लेना नहीं। बढ़िया तरीके से आप लोग अपना टाइम पे आ जाओ और अपना अपना डॉक्यूमेंट लेके और अपना अपना तैयारी करके करिए, ताकि आप बढ़िया तरीके से आके अपना सपना पूरा कर सके और भर्ती हो सके। जय हिंद, जय भारत।